ओम श्री गुरुभ्यो नमः। Vedanta Guruji चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस समय हम डिस्कस कर रहे हैं Sadhana Panchakam, a text by Adi Shankaracharya, जहां पर मोक्ष तक पहुंचने के लिए 40 इंपॉर्टेंट स्टेप बाय स्टेप Sadhana बताई गई है। तो शुरू करने से पहले एक अनाउंसमेंट। हर महीने के पहले शनिवार को इसी समय शाम 7 बजे होता है हमारा क्यू एंड ए सेशन, जहां पर आप अपने कोई भी questions related to Bhagavad Gita, Vedanta या शास्त्र से संबंधित है या लाइफ से संबंधित कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, और वो क्वेश्चन आप हमें महीने के आखिरी संडे तक भेज सकते हैं, जो अगले महीने के पहले शनिवार को आ सकते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले हमारा ये श्लोक हम chant करते हैं, तो मैं एक बार chant करूंगा और मेरे पीछे आप एक बार chant करेंगे। वाक्यार्थश्च विचार्यतां श्रुतिशिरः, वाक्यार्थश्च विचार्यतां श्रुतिशिरः, पक्षः समाश्रीयतां, पक्षः समाश्रीयतां, दुस्तर्कात्सु विरम्यतां श्रुतिमतः, दुस्तर्कात्सु विरम्यतां श्रुतिमतः, तर्कोऽनुसन्धीयतां, तर्कोऽनुसन्धीयतां, ब्रह्मैवास्मि विभाव्यतामहरहः, ब्रह्मैवास्मि विभाव्यतामहरहः, गर्वः परित्यज्यतां, गर्वः परित्यज्यतां, देहेऽहं मतिरुज्यतां बुधजनैः, देहेऽहं मतिरुज्यतां बुधजनैः, वादः परित्यज्यतां, वादः परित्यज्यताम्। सो मोक्ष पाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ज्ञानम, नॉलेज। बिना नॉलेज के मोक्ष संभव नहीं है। और ज्ञानम हासिल करने के लिए तीन मुख्य Sadhana है, Shravanam, Mananam और Nidhidhyasanam. तो Shravanam यानी आप अपने गुरु के सानिध्य में रहकर या लाइव गुरु से आप शास्त्रों का Shravanam करते हैं, सुनते हैं लाइवली। और केवल सुनना मतलब केवल सुनना नहीं, it is not a passive listening, it is active listening. Actively आप उसको समझने का प्रयास भी करते हैं। दूसरा है Mananam. Mananam का अर्थ है जो अनेकों अलग अलग फिलॉसफीज हैं, कई बार वो हमारे साथ काम बात करते हैं और कई बार हमारे विरोध में वो बात करते हैं, तो उनमें जो विरोधाभास है, या तो वो केवल आभास मात्र के लिए सीमिंगली वो विरोध है, या वाकई में उनको ऐसा लगता है कि वो विरोध है। तो उनके फिलॉसफीज में या उनकी विचारधाराओं में या उनके लॉजिक में कहाँ पे त्रुटियां हैं, उन त्रुटियों को हमें बताना होता है, उन त्रुटियों को हमें समझना है, जानना है। उसके अलावा अगर किसी में कोई अच्छी बात है तो उसको भी हमें देखना है। मुख्य रूप से Vedanta या advaita vedanta जो है वो शास्त्र को प्रमाण के रूप में एक्सेप्ट करते हैं, और अगर शास्त्र प्रमाण है हमारे लिए, यानी शास्त्र जो कहते हैं वो मुख्य बात है, उसके अगेंस्ट में हम नहीं जा सकते। बाकी जो लोग हैं वो शास्त्र को प्रमाण माने या न माने या अधकचरा <laughs> प्रमाण मानते हैं, पूरी तरह से वो नहीं माने, लेकिन advaita vedanta के लिए शास्त्र इस प्रमाण, प्रमाण यानी means of knowledge is a technical term. अगर आपने प्रमाण विषय पे हमारा वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे जरूर से देख लें। सो, Mananam का अर्थ है, दूसरे फिलॉसफीज में जब वो आर्ग्यू करते हैं तो उनमें, उनकी विचारधाराओं में या उनके लॉजिक और रीजनिंग में कहाँ पे फैलसी है या पे कहाँ पे त्रुटियां हैं, गलतियां हैं, उनको पॉइंट आउट करना, यह है Mananam. और उसके बाद तीसरी Sadhana है Nidhidhyasanam या कॉन्टेम्पलेशन। कॉन्टेम्पलेशन यानी जो शास्त्र Vedanta के वाक्य हैं उनके ऊपर कॉन्टेम्पलेट करना। तो Shravanam और Mananam ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब जो हमारा विषय चल रहा है वो है Nidhidhyasanam यानी कॉन्टेम्पलेशन। कॉन्टेम्पलेशन फॉर what? क्या चीज पे हम कॉन्टेम्पलेशन करते हैं, कॉन्टेम्पलेशन का पर्पस क्या है, किस हेतु के लिए हम कॉन्टेम्पलेट करते हैं या Nidhidhyasanam करते हैं। कॉन्टेम्पलेशन का मुख्य पर्पस है, जैसे Shravanam का मुख्य पर्पस है कि हमारे पास इग्नोरेंस है तो हम नॉलेज हासिल करना चाहते हैं। Mananam का मेन पर्पस है कि हमने नॉलेज तो हासिल किया लेकिन उसमें कुछ वेगनेस है, कुछ धुंधलापन है, उसे क्लियरली समझना है, अच्छी तरह से समझना है। तो वो काम है Mananam का। हमने Shravanam भी कर लिया, Mananam भी कर लिया, लेकिन उसके बावजूद हम इस नॉलेज को ओन अप नहीं कर पाते हैं, आत्मसात नहीं कर पाते हैं, इसलिए Nidhidhyasanam होता है। यानी इस नॉलेज को किस तरह से हम आत्मसात कर सके, ये नॉलेज पूरी तरह से क्लियर हो जाए हमारे लिए और हम उसको आत्मसात करके अपने जीवन में अमल कर सकें। दूसरा, हमारी कई हैबिचुअल एरर्स होती है, उस that we will be discussing today in this today session कि वो हैबिचुअल एरर्स क्या है। So to remove those habitual error we need contemplation या Nidhidhyasanam. तीसरा, हमारी कुछ इमोशनल वीकनेसेस हैं, उन भावनाओं की कमजोरियां जो है, उन भावनाओं की कमजोरियों को निकालने के लिए या उनसे ओवरकम होने के लिए Nidhidhyasanam जरूरी है। सो, जब तक हम अपने इमोशंस के ऊपर पूरी तरह से काबू नहीं पा लेते हैं, उसे पूरी तरह से प्यूरिफाई नहीं कर लेते अपने इमोशंस को, मोक्ष असंभव है। भले ही आपको नॉलेज मिल गया, भले ही आपने नॉलेज समझ भी लिया, लेकिन इतना ही काफी नहीं है। उस नॉलेज को ओन अप करना भी जरूरी है और उस ओन अप करने के लिए सबसे बड़ी दुविधा आती है हमारे इमोशनल ऑब्स्टिकल्स, हमारे इमोशनल ब्लॉकेजेस। और इसके ऊपर हमारा एक वीडियो है, the biggest obstacles for meditation, वो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। जब हम खाना खाते हैं तो वो डाइजेस्ट हो जाता है, इट्स ऑटोमेटिक प्रोसेस है कि हमारे डाइजेशन का सिस्टम है वो अपना काम करना शुरू कर देता है। लेकिन ये जो नॉलेज हमने रिसीव किया ये अपने आप से एसिमिलेट नहीं होता है। जिस तरह से फूड अपने आप से डाइजेस्ट हो जाता है वो ऑटोमेटिक सिस्टम है, वैसे ही ये नॉलेज जो हम रिसीव करते हैं वो ऑटोमेटिक ओन अप नहीं होता है। ना ही हमारे उम्र के बढ़ने से ये हम ओन अप कर सकते हैं, ना ही हमारी बहुत प्रसिद्धि मिल जाए, लोगों की नजर में हम बड़े बुद्धिमान भी हो जाए तो भी ये नॉलेज हमें नहीं मिलेगा जब तक हम इसके लिए प्रयत्न ना करें। So to own up this knowledge, इस नॉलेज को आत्मसात करने के लिए हमारा अपना प्रयत्न इंपॉर्टेंट है।
It need a special effort to digest, own up this knowledge. अब सवाल ये उठता है कि कॉन्टेम्पलेट किस वस्तु पे करे, किस पर करे, क्या है कॉन्टेम्पलेशन का विषय क्या है। सो, उसके लिए हम देखते हैं हमारी ट्वेंटी फर्स्ट क्वालिटी या ट्वेंटी फर्स्ट Sadhana. सो, ये ट्वेंटी फर्स्ट Sadhana है ब्रह्मैवास्मि विभाव्यताम। ब्रह्मैव अस्मि, ब्रह्म एव अस्मि विभाव्यताम, मैं ब्रह्म हूं। इस वाक्य पर, इस महावाक्य पर मेडिटेट करना है। सो व्हाट इज महावाक्य, आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। दो सेशन पहले हमने इस पे चर्चा की थी, पिछले सेशन में भी हमने बताया था व्हाट इज महावाक्य। तो अब आप मुझे बताइए महावाक्य क्या है नीचे कमेंट करके। मैं ब्रह्म हूं, इस वाक्य पर हमें कॉन्टेम्पलेट करना है, मेडिटेट करना है। So what is the difference between meditation and contemplation? देखिए, मेडिटेशन जो होता है वो सगुण उपासना कहलाती है और कॉन्टेम्पलेशन जो है वो निर्गुण उपासना है या निर्गुण ब्रह्म उपासना है। ये मूल फर्क है दोनों में। मेडिटेशन में हम एक कोई आइडल रखते हैं, कोई प्रतिमा रखते हैं, कोई सिंबल रखते हैं, जिसको हम ध्यानम भी कहते हैं। और कॉन्टेम्पलेशन यानी Nidhidhyasanam है। यहां पर Vedanta शास्त्र के जो वाक्यम है उन वाक्यों के ऊपर हम कॉन्टेम्पलेट करते हैं। उन जो वो चाहे महावाक्य हो सकते हैं या दूसरे वाक्य हो सकते हैं, जिनकी मदद से हम अपने हैबिचुअल एरर को निकाल सकते हैं। मेडिटेशन का मेन पर्पस है चित्त एकाग्रता हासिल करना। अल्टीमेटली जो हमारा चित्त यानी मन जो चारों दिशाओं में भटक रहा है, और इस वक्त भी शायद कोई ना कोई यहाँ मोबाइल देख रहा होगा या किसी और कि भाई यहाँ पे ये सेशन भी चल रहा है, फोन भी चल रहा है, बातें भी चल रही है, घर में कुकिंग भी चल रहा है, सब कुछ चल रहा है यहाँ, राइट। तो ये हमारा मन है, चंचल अस्थिर है, उसको धीरे धीरे सिंगल पॉइंटेड फोकस करने के लिए वो मेडिटेशन है, ध्यानम है या सगुण उपासना है। और Nidhidhyasanam का मेन पर्पस है हमारे हैबिचुअल एरर को निकालना, हमारी इमोशनल स्ट्रेंथ को बढ़ाना या उसे पक्का करना, और जितने भी हमारे इमोशनल ब्लॉकेजेस हैं उनको निकालना। सो, दो तरह के मेडिटेशन यहां पे हम बात करते हैं।
इन जनरल ब्रॉडली मैं बात कर रहा हूं, दो तरह के मेडिटेशन है। एक है जो आप सभी जानते हैं कि हम आंखें बंद करके अपने आसन पे बैठकर जो हम सगुण उपासना करते हैं, मेंटल एक्टिविटी है। इट इज अ सगुण ब्रह्म मानसम व्यापारः। मानसम यानी मेंटल एक्टिविटी है, थॉट लेवल पे है ये। तो एक है कि हम आंखें बंद करके अपने आसन पे एकांत में बैठते हैं, ध्यान करते हैं और ध्यान में हमारा कोई विषय होता है, वो अलग-अलग तरह के मेडिटेशन होते हैं, उसके बारे में फिर कभी हम बात करेंगे। That is closed eye meditation जो आप बैठ के करते हो। दूसरा है ओपन आई मेडिटेशन, जो आप अपने कोई भी कार्य में हैं, आपकी दिनचर्या में जो चल रहा है, जो भी दिन भर की एक्टिविटीज है, उस एक्टिविटीज के चलते हुए भी आपका फोकस एक ब्रह्म में है या किसी एक वस्तु में है, आपने अपना मन वहां लगा रखा है। जैसे जब कभी हम काम करते हैं तो काम में हम इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि हम भूख प्यास सब मिट जाती है, वहां पर हमें याद नहीं रहता है। कई और इंपॉर्टेंट बातें होती है वो हमें याद नहीं रह पाती है क्योंकि हम इन्वॉल्व हो गए हैं। लेकिन ये ओपन आई मेडिटेशन क्या है? अलर्टनेस है। अलर्टनेस यानी मैं क्या कर रहा हूं या क्या कर रही हूं, मुझे क्या करना है, क्या हो रहा है, मेरे क्या अनुभव है, बाहर क्या चल रहा है वगैरह, इस तरह का पूरा अलर्टनेस है। सो ओपन आई मेडिटेशन यानी बीइंग अलर्ट, पहली बात। ये बिल्कुल उस तरह से है जैसे एक क्लासिकल म्यूजिशियन को आपने देखा होगा स्टेज पे, जो क्लासिकल म्यूजिशियन है वो गाते हैं और उस जो वोकल सिंगर है उनके पीछे आप देखोगे दो जन बैठे होते हैं जो तानपुरा लेके बैठते हैं और वो एक म्यूजिक बजाते रहते हैं कॉन्स्टेंटली, एक ही रिदम में वो अपनी म्यूजिक बजाते रहते हैं जिसको कहते हैं हम श्रुति। तो जिस, जिस तरह से उस क्लासिकल सिंगर के पीछे वो श्रुति चलती रहती है और वो उस श्रुति के साथ अट्यून होकर वो सिंगिंग करते हैं, उसी तरह से हमारी दिन भर की एक्टिविटी चलती रहती है उस क्लासिकल सिंगर की सिंगिंग की तरह से, लेकिन हमारा माइंड जो है वो अट्यून है ईश्वर के साथ में कि यहां जो कुछ भी हम कर रहे हैं या जो कुछ भी हमें मिल रहा है वो ईश्वर कृपा से मिल रहा है और ईश्वर अर्पण भाव से हम कार्य कर रहे हैं वगैरह। सो यानी हम पूरी तरह से ईश्वर को सरेंडर है।
अब Nidhidhyasanam भी टू फोल्ड है। पहला, मैं कौन हूं, तो यहां पर बताया गया है ब्रह्म एव अस्मि, मैं वो ब्रह्म हूं, ये सत्य है, मेरी वास्तविकता है। Who am I is I am Brahma, Parmeshwara, Ishwara. ये सत्य है, परम सत्य है जो शास्त्र हमें बताते हैं। और शास्त्र इज प्रमाणम। प्रमाणम का मतलब क्या है बताइए नीचे कमेंट करके। दूसरा है Nidhidhyasanam का दूसरा स्वरूप है negation. What I think I am. पहला है एसर्शन, यानी मैं कौन हूं, हु एम आई, यानी मैं ब्रह्म हूं। दूसरा है निगेशन, मैं ऐसा समझता हूं अपने बारे में, ये मेरी गलतफहमी है अपने बारे में, उस गलतफहमी को निकालना। और वो गलतफहमी क्या है? मैं ये शरीर हूं, मन हूं, बुद्धि हूं, और ये शरीर मन बुद्धि का कुछ भी होता है तो वो मैं हूं। ये गलतफहमी है, इस गलतफहमी को निकालना। So Nidhidhyasanam is in the two fold. एक, मेरा वास्तविक नेचर क्या है। दूसरा, निगेट करना है कि मैंने गलती से अपने आप को क्या मान लिया है कि मैं बुद्धिमान हूं, मैं बड़ा रिच हूं, मैं बड़ा ज्ञानी हूं, वगैरह वगैरह। इस तरह के जो धारणाएं हैं हमारी अपने बारे में विथ रेफरेंस टू ये शरीर मन बुद्धि को लेकर के, ऐसा हमने मान लिया। तो Adi Shankaracharya जी यहां पर कुछ जनरल डिसिप्लिन्स देते हैं फॉर निधिध्यासका। निधिध्यासका के लिए जो Nidhidhyasanam करने वाले हैं उसको हम कहते हैं निधिध्यासका। तो निधिध्यासका के लिए कुछ एक जनरल डिसिप्लिन्स यहाँ पे दिए गए हैं और ये डिसिप्लिन का पालन, ये साधनाओं का पालन करना बहुत ही जरूरी है। कब करना है? एक इनिशियल स्टेज पे जब हम ज्ञानम हासिल करते हैं और ज्ञानम को फॉलो करने की कोशिश करते हैं। दूसरा, ज्ञान निष्ठा को हासिल करना है, तब भी यह साधना जरूरी है। सो, वो क्या है जो Adi Shankaracharya जी यहाँ पे बताते हैं। So we will move on to the twenty second number of sadhana. तो हमारी ट्वेंटी सेकेंड साधना है अहर अहर गर्वः परित्यज्यताम, यानी जो हमारे अंदर अहंकार है उस अहंकार को पूरी तरह से त्याग देना है, हमारे भीतर के अहंकार को।
अहर अहर यानी एट ऑल टाइम्स, गर्व यानी हमारे अंदर का गुरूर, घमंड, वो परित्यज्यताम यानी पूर्णतया कंप्लीटली उसे त्याग कर देना है। देखिए, ईगो दो लेवल पे होता है। एक बेसिक ईगो, मूल ईगो जिसको हम कहते हैं मूल अहंकार, यानी मैं ये शरीर मन बुद्धि हूं, जो आप बचपन से जन्म के साथ लेकर आते हैं। दूसरा है अपने बारे में एग्जाजरेटेड वैल्यू जो हम क्रिएट करते हैं, या अपने बारे में हम एक ब्लैक मार्केट वैल्यू डेवलप करते हैं, अपने बारे में हम खुद ही डेवलप करते हैं ब्लैक मार्केट वैल्यू कि मैं बहुत महान हूं, मैं सुप्रीम हूं, मैं करता हूं, अगर मैंने नहीं किया तो और कौन करेगा, और मैं करता भी हूं, मैं भोगता भी हूं, और, और मैं अकेला ही विद्यमान हूं, और ये सारी दुनिया जो है वो मुझे केटर करने के लिए ही है, मेरी सेवा करने के लिए ही है, ऐसा। तो इस तरह के विचारधारा जो है, जहां पर हम अपने आप को या अपने बारे में कुछ एग्जाजरेटेड वैल्यू है, कुछ ब्लैक मार्केट वैल्यू हम अपने आप को दे देते हैं, वो है एग्जाजरेटेड वैल्यू या एक क्रिएटेड ईगो है, वो हमारा ईगो है, वो हमने क्रिएट किया। और दूसरा, वो हमारे अज्ञानम की वजह से जो बेसिक ईगो है वो मूलतः है। इसलिए भगवत गीता में एक जगह पे बताया भगवान श्री कृष्ण ने, न अतिमानम, न अतिमानम यानी मानम यानी अहंकार, अति यानी अधिक, अधिक अहंकार न होना। अधिक अहंकार न होने का मतलब है ये जो बेसिक ईगो है इसके साथ तो आपको काम करना ही है, नो डाउट, ये तो नॉलेज के साथ ही जाएगा। लेकिन जो हमने अपने आप से क्रिएट कर लिया कि भाई मैं बड़ा महान हूं वगैरह, और अपनी महानता के हम गुणगान करते रहते हैं, तो उस ईगो को कम करना है सबसे पहले। लेकिन यहां इस कॉन्टेक्स्ट में वो दोनों को ही कम करना है, क्योंकि साधना का हमारा मूल पर्पस है कि ये जो मेरी इंडिविजुअलिटी है, ये जो मेरा ईगो है कि मैं एक जीवा हूं, मैं एक लिमिटेड बीइंग हूं, मैं अधूरा हूं, इनकम्प्लीट हूं, मुझ में कमी है, मैं दुखी सुखी हूं, मैं अपमानित हुआ हूं वगैरह, मुझ में हर्ट है, गिल्ट है वगैरह, तो ये गिल्टी हर्ट फुल पर्सन जो है ये हमारी वास्तविकता नहीं है। इस ईगो को भी निकाल देना है अल्टीमेटली। इनफैक्ट थर्टींथ चैप्टर में भगवान ने कुछ क्वालिटीज के बारे में बताया है। वहां पर सबसे पहली क्वालिटी बताई गई है अमानित्वम। अमानित्वम यानी अमानित्वम यानी अहंकार का निगेशन, अहंकार का न होना, अमानित्वम है वो। इन शॉर्ट थर्टीन चैप्टर जो मुख्य रूप से ज्ञानम के बारे में है, वहां पर ज्ञानम को महत्वता दी गई है। और जैसे ही आपको विद्या यानी नॉलेज मिलता है तो नॉलेज मिलने के बाद में आपके अंदर नम्रता भी आनी चाहिए। विद्या के आने से विनय आना चाहिए। अगर विद्या के आने से एरोगेंस आता है, that means आपको अभी तक विद्या मिली नहीं है। सो नॉलेज शुड रिमूव अहंकार। नॉलेज का मेन पर्पस है कि वो अहंकार को निकाल दे, लेकिन अगर नॉलेज ही अहंकार को क्रिएट करता है then it is very difficult to remove it and it is very dangerous also. और ज्यादातर केसेस में यही होता है कि जिस व्यक्ति के पास ज्यादा नॉलेज होता है, जो ज्यादा नॉलेजेबल होता है, उसमें अहंकार का आना स्वाभाविक है। सो, हमारा कर्तव्य है कि नॉलेज तो हम ले ताकि हम अपने अहंकार को, जो मूल अहंकार है, उसे भी खत्म कर दें। वैसा नॉलेज हमें चाहिए। और वो क्या नॉलेज है? aham brahmasmi, जो यहां बताया गया है। जब ये नॉलेज आपको मिलता है aham brahmasmi, जब आप इस नॉलेज को ओन अप करते हैं, कैसे ओन अप करते हैं? कॉन्टेम्पलेट करते हुए। जब आप इस नॉलेज को ओन अप करते हैं, आपका इग्नोरेंस चला जाता है, तो आपका एरोगेंस भी चला जाता है। और उसके लिए क्या करना होगा? Nidhidhyasanam. और वो कब करना होगा? क्या ओकेशनली करना है या डेली बेसिस पे? डेली बेसिस पे नित्य नित्य Nidhidhyasanam हमें करना है। जो मैंने कहा था दो तरह के मेडिटेशन, वैसे ही Nidhidhyasanam में भी इट इज 24/7, यानी 24 घंटे और सातों दिन, यानी all 365 days a year. It's awareness, full time awareness of the truth. ये नित्य अवेयरनेस है, अलर्टनेस है कि मैं ब्रह्म हूं, ये सत्य है, और सत्य का बोध होना ये आवश्यक है। और ये हम डेली बेसिस पे साधना कैसे कर सकते हैं, तो वो हम देखते हैं ट्वेंटी थर्ड साधना में। देहे अहम मति ही उज्यताम। देहे यानी ये शरीर मन बुद्धि को, इस देह को मैंने आत्मा मान लिया, यानी ये शरीर मन बुद्धि ये मैं हूं। जब कोई व्यक्ति आपको पूछता है कि आपका नाम क्या है, तो आप बताते हो मेरा ये नाम, मेरा ये नाम है, मगर वास्तविकता में वो नाम तो इस शरीर को दिया गया है। जब कोई आपसे पूछता है कि आप कैसे हो, मैं बहुत खुश हूं, सुखी हूं, दुखी हूं, तो ये सुखी दुखी जो आप बता रहे हो ये आपके इमोशंस हैं। जब कोई आपको पूछता है कि आप कौन हैं, तो आप कहते हो कि मैं फला फला व्यक्ति हूं, ये मेरा नाम है, वो शरीर का नाम है, ये मेरी क्वालिफिकेशंस है, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं या मैं डॉक्टर हूं या मैं इंजीनियर हूं या मैं बिजनेसमैन हूं या मैं हाउसवाइफ हूं। तो ये with reference to your work, आपके प्रोफेशन के हिसाब से आप बता रहे हो। That's not you, ये आप नहीं है। लेकिन हमारी मति जो है, मति यानी हमारी बुद्धि जो है, हमारा मन जो है, हमारी विचारधारा जो है, वो ये कहती है कि मैं ये हूं, ये यानी ये शरीर, मन, बुद्धि, ये मैं हूं। लेकिन शास्त्र कहते हैं कि ये शरीर मन बुद्धि के अंदर जो आपका आई नोशन है, मैं आत्मा, ये शरीर मन बुद्धि है, ये गलत है, इसका हमें त्याग करना है। इस आई नोशन को हमें एलिमिनेट करना है अपने दिमाग से, क्योंकि वास्तविकता में मैं कौन हूं? गो बैक, दो साधना पहले जो हमने डिस्कस किया था, aham brahmasmi, राइट। सो वास्तविकता में मैं कौन हूं? aham brahmasmi. और हमने अपने आप को क्या समझ लिया है? ये देह, ये मन, ये बुद्धि, ये इंद्रियां, ये मैं हूं, ऐसा हमने मान लिया है। ये हमारा गलत नोशन है। सो इस देह में जो आत्मनि की बुद्धि है उसको हमें रिमूव करना है, निकालना है। तो ये देह में वो हम कैसे निकालें? तो ये जो हमारा कर्तृत्व भाव है कि मैं करता हूं, मैं भोक्ता, कर्तृत्व भोक्तृत्व भाव है, इस कर्तृत्व भोक्तृत्व भाव को निकालना है। क्योंकि मैं करता हूं, मैं भोगता हूं, यानी मैं आइडेंटिफाई करता हूं अपनी बॉडी से। अगर बॉडी कुछ करती है या इंद्रियों को कुछ सुखम मिलता है तो मैं कहता हूं मैं सुखी हूं, मैं करता हूं। तो मेरा आइडेंटिफिकेशन कहां हो गया? इस शरीर से, मन से, बुद्धि से। सो इस कर्तृत्व और भोक्तृत्व भाव को छोड़ देना है, त्याग देना है। फिर क्या करना है?
ये मैं ब्रह्म हूं इसको जानना है और इस शरीर मन बुद्धि को साक्षी भाव से देखना है कि ये शरीर मन बुद्धि जो है ये मेरे उपकरण हैं, मैं इनका मालिक हूं। जैसे फॉर एग्जांपल ये हैंडकरचीफ ये मेरा है, तो क्या मैं हैंडकरचीफ हो गया? नहीं। उसी तरह से ये शरीर किसका है? मेरा है। ये मन किसका है? मेरा है। ये इमोशंस किसके? मेरे। ये विचार किसके? मेरे। ये आइडिया किसकी है? मेरी है। तो ये बुद्धि किसकी है? मेरी है। जब ये शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियां ये मेरी है, यानी मैं उनका पजेसर हूं और ये मेरे पोजेशंस हैं, मैं उनका मालिक हूं और ये मेरे साधन हैं, उपकरण है मेरे पास में जो दिए गए हैं मेरे यूज के लिए, ये मैं कैसे हो सकता हूं? साधक और साधन एक कैसे हो सकता है यहां पर? That's not possible. यानी मैं और रुमाल क्या एक हैं? धोबी कहता है कि ये गधा मेरा है, तो क्या धोबी? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, राइट? तो उसी तरह से हम कहते हैं कि मैं वेकर हूं। इस जागरूक अवस्था के साथ आइडेंटिफाई करते हुए मैं कहता हूं कि मैं वेकर हूं। मैं ड्रीमर था और मैंने ड्रीम में ये ड्रीम देखा, ड्रीम वर्ल्ड में ये ड्रीम देखा उस समय। मैं डीप स्लीपर था, मैंने बहुत अच्छी निद्रा ली। तो मैं ना तो वेकर हूं, ना मैं ड्रीमर हूं, ना मैं डीप स्लीपर हूं, ना तो मैं ये शरीर हूं, ना मैं ये मन हूं, ना मैं ये बुद्धि हूं। तो मैं कौन हूं? मैं ब्रह्म हूं। जिस तरह से <clears throat> ये क्या है, आप कहोगे पॉट है, और ये भी कहता है कि भाई मैं पॉट हूं, मैं छोटा पॉट हूं, और ये यहां ये कहेगा मैं टूटा हुआ पॉट हूं, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं तो नष्ट हो गया, मैं बर्बाद हो गया बिजनेस में, मैं पूरी तरह से टूट चुका हूं अंदर से। ये पॉट कहता है मैं दुखी हूं, ये पॉट कहता है मैं इसके मुकाबले सुखी हूं। लेकिन अगर कोई और बड़ा पॉट आएगा उसके सामने ये क्या है? कॉम्प्लेक्सेस, मैं छोटा हूं, और इसके सामने छोटा पॉट आएगा तो ये कहेगा मैं बड़ा हूं। लेकिन क्या ये पॉट है? हाँ है। व्यवहार जगत के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पॉट है, लेकिन पारमार्थिक दृष्टिकोण से ये क्ले है।
अब <clears throat> इसका सत्यम क्या है? क्योंकि पॉट मिथ्या है और क्ले सत्यम है, ये हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए हम डिटेल में नहीं जाते। तो वास्तविकता में ये क्ले है, ये सत्य है, जो पॉट के रूप में है, इसलिए उसे पॉट का नाम दिया है और उस पॉट का अपना उपयोग है। लेकिन अगर उस पॉट में से क्ले निकाल दो, वेयर is the pot? उसी तरह से ये शरीर मन बुद्धि केवल एक वेस्चर है, जैसे हमने ये कपड़े पहन रखे हैं वैसे ही ये शरीर मन बुद्धि है, मगर वास्तविकता में ये कपड़े, जैसे ये कपड़े तन को दिए हैं वैसे ही मैं वो आत्मा हूं और उसके ये कपड़े हैं शरीर मन बुद्धि, मेरी इंद्रियां, ये सब। सो अपने ही शरीर मन बुद्धि को हमें देखना है साक्षी भाव से, एज अ विटनेस। जैसे हम इस पॉट को देखते हैं कि ये पॉट है, ये मुझसे अलग है, भिन्न है, मैं पॉट नहीं हूं। भले मैं ये कह दूं कि ये पॉट मेरा है, मगर मैं पॉट नहीं हूं। उसी तरह से साक्षी भाव से ये शरीर मन बुद्धि मेरे हैं, जैसे ये पॉट मेरा है, शरीर मन बुद्धि मेरे हैं, मैं शरीर मन बुद्धि नहीं हूं। अगर मैं शरीर मन बुद्धि नहीं हूं तो क्या मैं दुखी हूं, सुखी हूं, अपमानित हूं, मानित हूं? नहीं। क्यों? क्योंकि ठंडी और गर्मी शरीर को लगती है, सुखी दुखी जो है वो माइंड है, मानित और अपमानित जो है वो बुद्धि है। अब ना तो मैं शरीर, ना मैं मन, ना मैं बुद्धि हूं, इसलिए ना तो मैं दुखी सुखी हूं, ना मैं मानित अपमानित हूं, ना मुझे ठंडी और गर्मी लगती है। ये शरीर को लगती है ठंडी और गर्मी, ये मन को लगता है दुख और सुख, ये बुद्धि को लगता है मान और अपमान। मैं कौन हूं? आत्मा, जो इन तीनों से विरक्त है, इन तीनों से मुक्त है। लेकिन आउट ऑफ इग्नोरेंस, अज्ञानतावश मैंने ऐसा मान लिया, ये मेरी गलत धारणा हो गई कि मैं ये शरीर, मन, बुद्धि और इंद्रिया हूं। I am the bundle of this body mind sense complex. So ये जो विपरीत भावना है कि मैं दुखी सुखी हूं, मैं मानित अपमानित हूं, मैं मुझे हीट और कोल्ड फील हो रहा है, मुझे पेन हो रहा है फिजिकली, ये विपरीत भावना है, ये हैबिचुअल एरर्स है। इसको मिटाना है Nidhidhyasanam के माध्यम से।
और Nidhidhyasanam में यानी 24/7 अलर्टनेस है, लिविंग एन अलर्ट लाइफ, कि जब कभी बर्थडे सेलिब्रेट होता है, मेरा बर्थडे, मेरा यानी क्या, शरीर का birthday. I am not against birthday, लेकिन अगर आप ये सोच के करते हो कि मैं यानी ये शरीर का बर्थडे है तो आप गलत हैं। लेकिन अगर आप ये सोच के करते हैं कि मुझे ये शरीर प्रदान हुआ इस दिन, ये एक सुविधा मुझे प्रदान हुई ताकि मैं अपने अज्ञानम को मिटा सकूं और Moksha हासिल कर लूं, ये सहूलियत मुझे दी गई है, इसके लिए मैं सेलिब्रेट करता हूं। It's a wonderful thing then, it's a very positive approach then. इस इमोशनल प्रॉब्लम्स को या ये जो हैबिचुअल एरर है कि मैंने अपने आप को आउट ऑफ इग्नोरेंस ये शरीर मन बुद्धि मान लिया है और मैं सुखी दुखी हो गया हूं, मैं इमोशनल हो गया हूं, मैं मानित अपमानित हो गया हूं, we have to knock it off completely. इस कमजोरी को, भावनाओं की इस कमजोरियों को हमें पूरी तरह से मिटा देना है। And then we have to gain emotional strength. Thus contemplation is meant for emotional strength and jnana nishtha. Jnana nishtha यानी owning up of this knowledge. तो हमें एक भावनाओं के स्तर पर वो शक्ति मिलती है और ये ज्ञान निष्ठा मिलती है कि मैं ब्रह्म हूं, ये हम जान लेते हैं। लेकिन जब हम नॉलेज लेने जाते हैं तो हमारे अंदर का एरोगेंस भी होता है कहीं ना कहीं, तो हमें, हम बड़े जजमेंटल हो जाते हैं कि ये जो सामने वाला व्यक्ति बोल रहा है ये सही है गलत है, हम जज करेंगे। कई बार तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि उनके पास उनके आंसर हैं, लेकिन दूसरों को टेस्ट करने के लिए वो क्वेश्चन करते हैं। अगर उसने मेरे हिसाब से उत्तर दिया तो तो सही है, नहीं तो वो गलत है। सो, इस तरह की भावनाएं जो होती है वो हमारे अंदर नहीं होनी चाहिए। और इसी बात को दर्शाते हैं हमारी ट्वेंटी फोर्थ Sadhana, बुध जनैः वादः परित्यज्यताम। बुध जनैः, बुध यानी बुध, not mercury या बुधवार नहीं है, बुध यानी बुद्धिमान व्यक्ति ही। जो बुद्धिमान व्यक्ति है उनके साथ में वाद, आर्ग्यूमेंट न करे, परित्यज्यताम। सो जो भी हमारा आर्ग्यूमेंट है बुद्धिमान व्यक्ति के साथ में, नॉलेजेबल व्यक्ति के साथ में, वो हम ना करें।
कई बार हमारे चैनल पर भी कई लोग प्रश्न करते हैं। प्रश्न क्या करते हैं, इनफैक्ट वो अपना ज्ञानम बघारते हैं यहाँ पर कि वो कितने ज्ञानी हैं और आप तो बिल्कुल अज्ञानी हो। ऐसे कई लोग आते हैं और हमको भी हंसी आ जाती है सुन करके। जैसे कई स्टूडेंट भी हैं जो यूपीएससी के एग्जाम और के लिए प्रिपेयर करते हैं, और वैसे भी कुछ बच्चे आते हैं कि उन्होंने कहीं से कुछ पढ़ा, कहीं से कुछ सुना, तो वो बोलते हैं नहीं ये सही है और आप गलत है, इस तरह की बात है। बट ठीक है, सबके अपने अपने मायने। ये जो होता है ना सरफेस लेवल का नॉलेज, ये इस तरह से एरोगेंट के रूप में ये बाहर टपकता है। सो ये जो बुध जनैः वादः परित्यज्यताम, यानी जो ज्ञानी व्यक्ति है, बुद्धिमान व्यक्ति है, जो जिनके पास नॉलेज है, उनके साथ में आर्ग्यूमेंट नहीं करना है। आर्ग्यूमेंट न करने का मतलब ये नहीं है कि आप उनको प्रश्न नहीं कर सकते। अगर आपको कोई डाउट है, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये बात मुझे हजम नहीं हो रही है, आप बेशक प्रश्न करें। और प्रश्न के ऊपर एक बात याद आती है कि हर शनिवार को शाम को 7 बजे हमारे ये लाइव सेशन होते हैं, लेकिन हर महीने के पहले शनिवार को होता है क्यू एंड ए सेशन, जहां पर आप अपने प्रश्न पूछ सकते हैं with reference to Vedanta philosophy है, भगवत गीता है या लाइफ के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, वो आप हमसे पूछ सकते हैं। सो, जब शंकराचार्य जी यहाँ पे कहते हैं कि ज्ञानी व्यक्तियों के साथ में विवाद और नहीं करना है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको प्रश्न ना करें। इनफैक्ट कोई भी टेक्स्ट आप ले लीजिए, कोई भी शास्त्र का पार्ट ले लीजिए आप, हर एक शास्त्र, चाहे वो उपनिषद है, भगवत गीता है या कोई भी शास्त्र है, वो प्रश्न और उत्तर के रूप में ही दिया गया है। अब ये जो वाद, वाद यानी कम्युनिकेशन है, ये जो कम्युनिकेशन है ये चार प्रकार के होते हैं। ये चार प्रकार के कम्युनिकेशन क्या है? पहला है वाद, दूसरा है विवाद या जल्प, तीसरा है वितंड, वो भी विवाद में ही आता है, और चौथा है संवाद। तो पहला जो है वाद यानी हेल्दी डिस्कशन बिटवीन इक्वल्स, जो बराबर वाले हैं या जो कहते हैं ना सहपाठी हैं, को स्टूडेंट्स हैं, उनके बीच में जो कुछ डिस्कशन होता है, it's a healthy discussion, वो वाद है जो हम नॉर्मल बातचीत करते हैं। दूसरा है जल्प, विवाद। विवाद यानी यहां पे जल्प का मतलब है जो फैनेटिक्स होते हैं, जैसे रिलीजियसली जो फैनेटिक्स होते हैं कि भाई मेरा धर्म महान, मेरा ईश्वर महान, मेरा गुरु महान, ये जो गुरु भक्ति वाले भी होते हैं, खासतौर पे गुरु की अंधभक्ति या जो कहते हैं ना फैनेटिक्स, वैसे भी होते हैं। भक्ति होनी जरूरी है, गुरु के प्रति, ईश्वर के प्रति, शास्त्र के प्रति डिवोशन का होना बहुत आवश्यक है, लेकिन वो ऑब्सेशन नहीं होना चाहिए वहां पर, फैनेटिसिज्म नहीं होना चाहिए वहां पर, वो ध्यान रखना है। जैसे हस्बैंड वाइफ में होता है कई बार, आप मेरी फैमिली बेटर, आपकी फैमिली ऐसी, इस तरह के आर्ग्यूमेंट होते रहते हैं हस्बैंड वाइफ में। अगर आपके यहां पर भी होते तो नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा कि होते हैं कि नहीं होते हैं। अगर नहीं होते तो भी बता दीजिए नहीं होते हैं। तो दूसरा था जल्प। तीसरा है वितंड। वितंड यानी कि वो आर्ग्यूमेंट को स्टैंड नहीं कर सकते हैं, वो केवल अपनी मनमानी करते हैं, अपने मन में जो आया वो बोलकर निकल जाना है बस। उनको डिस्कशन से कोई मतलब नहीं है, उनको सीखने से कोई मतलब नहीं है, उनको तो बस केवल अपने मन में जो आया आर्ग्यू करना है बस, और कुछ नहीं है। जैसे खास तौर पे आप देख लो पॉलिटिक्स में होता है कि एक पार्टी अगर कुछ अच्छा करती है या कोई बात कहती है, दूसरे का काम है कि उसको निगेट करना है, वो कितना भी अच्छा क्यों ना हो, उसको तो हमें निगेट ही करना है। ये पॉलिटिक्स में आप हमेशा देख सकते हैं। और चौथा है संवाद। संवाद यानी जो अभी हम कर रहे हैं, यानी गुरु शिष्य के बीच में जो डिस्कशन होता है, जो चर्चा होती है, जहां पे नॉलेज का आदान प्रदान होता है, जहां पे गुरु अपना नॉलेज जो है वो शेयर करता है अपने शिष्यों के साथ में, और शिष्य जहां पे कोई डाउट है, कोई प्रश्न है, तो वो क्लैरिफाई करते हैं अपने गुरु के साथ में। ये है संवाद। सम यानी सम्यक, यानी बहुत अच्छा वाद, बहुत अच्छा वाद डिस्कशन। तो it's not the normal वाद, it's not a विवाद also, but it is संवाद। सो हमें चाहिए कि हम संवाद करें। देखिए, संवाद में और विवाद में बेसिक डिफरेंस क्या है। संवाद में हमारा मुख्य उद्देश्य है कि हमें ज्ञानम हासिल करना है। अगर मैं कहीं गलत हूं तो मुझे उसे करेक्ट भी करना है। और विवाद में क्या है, मुझे तो साबित करना है कि मैं सही हूं और आप गलत हो। यहां पे हो गया विवाद, argument. So this is argument. और संवाद यानी प्रॉपर हेल्दी डिस्कशन। संवाद में होता है एटीट्यूड ऑफ लर्निंग और विवाद में है एटीट्यूड ऑफ आर्ग्यूइंग और प्रूविंग my self right. संवाद में लिसनिंग ज्यादा है, विवाद में we try to talk more and we try to stop other person, we don't allow other person to talk. संवाद में एक पीसफुल एनवायरनमेंट है, जबकि विवाद में शाउटिंग है, आर्ग्यूमेंट है तो शाउटिंग है। संवाद में कंपैशन है, लव है, जबकि विवाद में हार्शनेस है, हेट्रेड है।
एंड संवाद ends with understanding and विवाद एंड्स इन आर्ग्यूमेंट, बिटरनेस, और फिर हो सकता है मारपीट, झगड़ा, कुछ भी हो सकता है वहां। सो ये एक बेसिक डिफरेंस है संवाद और विवाद में। तो यहाँ पे हम पूर्ण करते हैं अपनी ट्वेंटी फोर्थ साधना को और थर्ड श्लोका को भी यहाँ पे हम पूर्ण करते हैं। सो नेक्स्ट वीक जो होगा, यानी first week of October month में होगा हमारा क्यू एंड ए सेशन, उसके बाद में होगा फिर से Sadhana Panchakam का सेशन। सो नेक्स्ट सेशन में हम कंटिन्यू करेंगे अपने चौथे श्लोक से और ट्वेंटी फिफ्थ साधना से हम कंटिन्यू करेंगे। सो, अब अगर आपके कोई प्रश्न है आज के टॉपिक से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, और आपको इस टॉपिक में कौन सी बात सबसे अच्छी लगी है, जो बहुत प्रोमिनेंट लगी है, वो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सी क्वालिटी है, कौन सी साधना है, या कौन सा एक पर्टिकुलर पार्ट है जो आपको बहुत अच्छा लगा है। So we will conclude with this. Om तत्सत। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। ओम तत्सत। और जो लोग नए आए हैं या जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, लाइक करें और शेयर करें दूसरों के साथ में। मेरे लिए नहीं, खुद के लिए नहीं, लेकिन कम से कम अपने शास्त्रों के लिए आप जरूर कीजिए। ओम तत्सत।